इस वीडियो में हम लोग एक्सरसाइज फाइव का सबसे पहले सॉल्यूशन देखेंगे और फिर उसके बाद मैं शाउट आउट दूंगा कुछ लोगों को जिन्होंने एक्सरसाइज फाइव को सॉल्व किया। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So guys अब टाइम आ चुका है हमारे पास एक्सरसाइज फाइव के सॉल्यूशन को देखने का। एक्सरसाइज फाइव थी क्या? हैकर मैन। हम लोग को हैकर मैन बनाना था, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, एसिंक अवेट सिंटैक्स का यूज़ करके हैकर मैन बनाएंगे। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सबसे पहले तो स्क्रिप्ट लिखूंगा, लिखूंगा let A is equal to, और जितने भी टेक्स्ट है ना वो सारे यहाँ पर लिख दूंगा, जैसे कि इनिशियलाइजिंग हैक टूल, ठीक है। मान लो इनिशियलाइजिंग हैक टूल है, फिर इसके बाद है कनेक्टिंग टू फेसबुक, और उसके बाद मान लो मैं लिखता हूँ कनेक्टिंग टू सर्वर वन, और फिर उसके बाद जस्ट वो दिखाने के लिए कि कनेक्शन फेल्ड रिट्राइंग, ठीक है। और इसके बाद ये, और मैं थोड़ी सी मेहनत कर रहा हूँ इसमें ताकि यार मज़ा आए, यार देखो मज़ा आए कोई भी ये Repl चलाए तो। Connecting to server two, connection connected successfully, ठीक है। रिट्रीविंग यूज़र नेम, या फिर लिखता हूँ यूज़र नेम, मान लो मैं I am Harry नाम के एक यूज़र नेम को जो है रिट्रीव करना चाहता हूँ, ट्राइंग ब्रूट फोर्स, ठीक है। फिर लिखेंगे टू हंड्रेड के पासवर्ड्स ट्राइड, और फिर इसके बाद मैच नॉट फाउंड, ठीक है। और इसके बाद मैं इसको कॉपी करूँगा, फिर मैं लिखूँगा अनदर टू हंड्रेड के पासवर्ड ट्राइड मैच नॉट फाउंड। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा फाइनली मैच फाउंड, कि यार मुझे मैच मिल गया, ठीक है। और इसके बाद एक्सेसिंग अकाउंट, और इसके बाद मैं लिखूँगा सक्सेसफुल, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, इनको एक एक करके जो है एक फंक्शन लिखना है, और मैं लिखूँगा const show hack is equal to एक फंक्शन, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिखूँगा, इसको दूंगा एक लिस्ट, ठीक है, सॉरी एरे, ठीक है। और मैं लिखूँगा A R R A Y, यहाँ फिर मैं लिखूँगा मैसेजेस, ठीक है। और मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, एक एक करके उन सारे मैसेजेस को मैं शो करूँगा, ठीक है। तो मैं सिंपली इसको एक एसिंक फंक्शन बनाऊंगा और मैं लिखूंगा कॉन्स्ट जो है इज़ इक्वल टू एक एसिंक फंक्शन, और ये सिंपली क्या करेगा, आ, सबसे पहले तो थोड़ी देर रुकेगा और उसके बाद आ, मैं यहाँ पर लिखूंगा स्लीप फॉर टू सेकेंड्स, और अभी ये स्लीप फंक्शन हम इम्प्लीमेंट करेंगे, और उसके बाद कंसोल डॉट लॉग मैसेज, ठीक है, इस मैसेज को शो करेगा, ठीक है। तो जो स्लीप है उसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे एसिंक अवेट का इस्तेमाल करके, और यहाँ पर मैं सिंपली क्या करूँगा, सेकंड्स लिख दूँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा रिटर्न न्यू प्रॉमिस और रिजॉल्व रिजेक्ट, ठीक है। और ये करने के बाद मैं यहाँ पर लिखूँगा सेट टाइम आउट, ठीक है, और सेट टाइम आउट, और इसके बाद यहाँ पर मैं सिंपली इसको रिजॉल्व कर दूंगा विद वैल्यू ट्रू, और ये काम मैं करूँगा सेकंड्स मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड के बाद, क्योंकि ये मिली सेकेंड्स होते हैं, जो सेट टाइम आउट का आर्ग्यूमेंट होता है वो मिली सेकेंड होता है, ठीक है। ये मैं कर दूंगा और यहाँ पर मैं इसको अवेट करूँगा, अवेट स्लीप, और मैं यहाँ पर इसको एक एसिंक फंक्शन बनाऊंगा। और ये करने के बाद मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा, एक और फंक्शन बनाऊंगा, वरना मैं आप लोगों को एक आई I F E के बारे में बताता हूँ। एसिंक आई I F E अगर आप लिखोगे तो आई I F E क्या होता है ये भी हम जो है सीख लेते हैं। आई I F E की फुल फॉर्म होती है इमीडिएटली इन्वोक्ड फंक्शन एक्सप्रेशन, ठीक है। ये क्या होता है, ये कुछ इस तरह से दिखता है, देखो आप आई I F E कुछ इस तरह से बना सकते हो। और इतने सारे सिंटेक्स को टाइप करने के बजाय मैंने इसको इस तरह से ले लिया। ये क्या होता है, ये इमीडिएटली इन्वोक हो जाएगा। ये एक ऐसा फंक्शन है जो कि इमीडिएटली इन्वोक हो जाएगा, ठीक है। एक्चुअली मुझे इसको ऐसे करना होगा क्योंकि मुझे इसको इन्वोक भी करना है। और यहाँ पर मैं अपना कोड डाल दूंगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक फॉर लूप लगाऊंगा सबसे पहले, और मैं यहाँ पर लिखूँगा let I is equal to zero, एक अपना वही ट्रेडिशनल फॉर लूप लगाऊंगा, I is less than messages dot length, और इसका नाम मैं मैसेजेस रखता हूँ ऊपर, या ए डॉट लेंथ कर देता हूँ, चलो थोड़ा शॉर्ट पड़ेगा। वैसे हमेशा मीनिंगफुल वेरिएबल्स ही आपको यूज़ करने चाहिए, और आई प्लस प्लस, ठीक है। और इसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, लिखना है शो हैक और इसके बाद ए आई, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एक एक करके सारे मैसेजेस को दिखाएगा, और इसको भी मुझे यहाँ पर अवेट करना है। और अभी मैं इसको रन करूँ अगर, तो मैं एक्चुअली क्या करूँगा, इसको रिलोड करूँगा इसे, और फिर देखूँगा कि क्या मेरे कंसोल में कोई इशू तो नहीं आ रहा है। अगर कोई एरर आएगा तो उसको सॉल्व करेंगे हम, ठीक है। देखो दो दो सेकंड के बाद initializing hack tool connecting to Facebook, देखो एक एक करके सारे मैसेजेस जो हैं आ रहे हैं, ठीक है। ये देखो, देख रहे हो आप लोग, देख रहे हो, लग रहा है, लेकिन उतना मज़ा अभी आया नहीं। तो मैं पता है क्या करूँगा, अब आप देखो मैं क्या करने वाला हूँ। और आप लोग भी कहोगे यार इतना टाइम क्यों बिता रहे हो इस चीज़ में, लेकिन भाई मज़ा आता है, ठीक है, मज़ा आता है भाई, मज़ा आता है। बॉडी का बैकग्राउंड कर देंगे भाई साहब ग्रीन, ठीक है। और ज़रा हम एक काम करते हैं, हैकर लिखते हैं और हैकर कंसोल लिखते हैं। हैकर का कंसोल कैसा दिखता है, मतलब लोगों के दिमाग में क्या होता है, हैकर का कंसोल कैसे लिखेगा, बैकग्राउंड ब्लैक और टेक्स्ट ग्रीन होना चाहिए भाई। कलर ग्रीन करेंगे ये ब्लैक करेंगे और मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये हेलो वर्ल्ड की जगह मैं सिंपली क्या करूँगा, ये करूँगा और देखता हूँ कि यहाँ पे सी एस एस अप्लाई भी हुई है कि नहीं हुई है। ये सी एस एस मेरी अप्लाई हो जाओ भाई, हो गई, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कुछ भी लिखूंगा, ग्रीन कलर में लिखूंगा, ठीक है। तो मैं अभी अगर डॉक्यूमेंट डॉट राइट करूँ, वैसे मैं डॉक्यूमेंट डॉट राइट को यूज़ नहीं करना चाहता, तो इसीलिए जो है मैं आ, यहाँ पर एक डिव बनाता हूँ, या फिर मैं body dot inner H T M L भी कर सकता हूँ, बट मैं वो करना नहीं चाहता। मैं यहाँ पर लिखूँगा div dot div class is equal to text, या I D is equal to करते हैं ना, I D is equal to text करते हैं और एक खाली डिव बनाते हैं, ठीक है। और इसको जो है क्लोज भी कर देते हैं। और मैं यहाँ पर सिंपली स्क्रिप्ट में लिखूंगा text dot inner H T M L is equal to, मैं कंसोल डॉट लॉग की बजाय लिखूंगा text dot inner H T M L is equal to text dot inner H T M L, तो text dot inner H T M L plus message, हम कुछ ऐसा करेंगे, कंसोल पर नहीं दिखाएंगे फिलहाल के लिए। देखते हैं यार, I am very excited, देखते हैं क्या रहता है भाई। चल जा, इनिशियलाइजिंग हैक टूल, वाओ। ओ यार एक चीज़, एक चीज़ है यार, एक चीज़ है, text dot inner H T M L plus message plus एक बी आर टैग भी लगाना पड़ेगा। और उसी के साथ साथ हैकर फॉन्ट लिखता हूँ, गूगल से एक हैकिंग वाला फॉन्ट लेकर आते हैं। Google font please, Google font, Google font, अरे गूगल फॉन्ट्स कहाँ गया, गूगल फॉन्ट्स, और हम गूगल फॉन्ट से लाएंगे हैकिंग वाला फॉन्ट। यार ये मेरे नेट को क्या हो रहा है, इतना स्लो क्यों चल रहा है भाई, क्या बात है। आ, कहाँ गया hacker, can't find any font, hack, hacker font, कौन से फॉन्ट्स होते हैं। वैसे वर्ड फॉन्ट भी यूज़ कर सकते हैं, चैंग करके ही देखते हैं कि यहाँ पर उपलब्ध है कि नहीं। अगर ये उपलब्ध होगा तो इसको यूज़ किया जाएगा, नहीं है क्या। हाँ वैसे यार मैं इसमें से ऐसे ही सेलेक्ट कर लेता हूँ हैकर वाला फॉन्ट, ये यही ले लेते हैं, लाटो, ठीक है। इसको मैं एक मिनट में ज़रा रीसेट करूँ इसको, आ, मैं इसको जो है यूज़ करता हूँ, मैं इसको यूज़ दिस फॉन्ट। ये इन लोगों ने क्या चेंज कर दिया क्या अपना, तो ये लाटो, ये कौन सा है, लाटो ही है ना, रोबोटो है ये तो। अगर मैं इस पर डाउनलोड फैमिली पे क्लिक करूँ तो इसने पूरी जिप मुझे दे दी। एक मिनट मैं इसको ऐड करता हूँ, इस वाले को थोड़ा डार्क होना चाहिए, इस वाले को ऐड करता हूँ बोल्ड 700 को, और बोल्ड 700 को मैं ऐड करूँगा तो मैं कुछ इस तरह से इसको मैं इंपोर्ट करूँगा एक्चुअली अपनी सी एस एस फाइल में। सी एस एस फाइल में ही कर रहा हूँ तो डायरेक्टली इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पर इंपोर्ट करूँगा, ठीक है। और ये करने के बाद मैं लाटो, रोबोटो नहीं चाहिए यार, लाटो बस, ठीक है, बस चलेगा यार, इतना ज़्यादा सर्कस अभी नहीं चाहिए। बाद में इसको जो है आप लोग बड़ा छोटा करते रहना, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। फॉन्ट साइज़ आप कर लो 25 पिक्सल, ताकि लगे कि भाई हैकिंग चल रही है, हैकिंग चल रही है भाई, लगना चाहिए हैकिंग चल रही है। चलो भाई कम ऑन, Initializing hack tool, connecting to Facebook. या थोड़ा और इसको अच्छा करूँगा यार। और सॉरी यार अगर आप लोग को ये लग रहा है कि मैं बहुत टाइम खा रहा हूँ इसमें, बट यार मुझे बहुत इंटरेस्ट आ रहा है इसमें यार, मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा है, ठीक है। मैं मल्टीपल कर्सर्स बनाकर और जो है यहाँ पर कुछ इस तरह से सब जगह पेस्ट करूँगा, ठीक है। और इसको बैक स्पेस करके सेव करते हैं। और एक काम और करते हैं भाई साहब कि इसका नाम हैकर मैन कर देते हैं। हाँ अब अच्छा लग रहा है यार, अब अच्छा लग रहा है। और अगर आपने एनोनिमस की फ़ोटो लगा दी ना यहाँ पर बैकग्राउंड में, अरे भाई साहब तब तो एक अलग ही लेवल पे हो जाएगी चीज़। एनोनिमस की हल्की सी कम ओपेसिटी देते हुए फ़ोटो, अरे भाई साहब एक अलग ही अलग ही हो जाएगी, ठीक है। मतलब अरे वाह यार अच्छा लग रहा है काफ़ी। ट्राइंग ब्रूट फोर्स, सही है यार, सही है यार, बढ़िया यार, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। Match not found, another 200 के पासवर्ड ट्राइड, मैच नॉट फाउंड। यहाँ पर अगर एनोनिमस की फ़ोटो आ गई ना हल्की सी वाइट कलर की हल्की ओपेसिटी में, तो मज़ा आ जाएगा। तो यार ये मेरा सॉल्यूशन था इसका, ठीक है। अब आप जो है इसको ट्राई करना यार, मतलब करा होगा आपने, ट्राई करना क्या, तो मैंने दी थी लास्ट वीक शायद, ट्राई करना क्यों कह रहा हूँ मैं भी, ट्राई कर ली होगी आपने, तिरपन मिनट पहले ही किसी ने ट्राई किया। लेट्स सी कि किसका, ओ my god this is like, क्या बोलूँ मैं यार, क्या बात है, क्या बात है यार। Specified target, Harry, oh god man, ये कितना सही बनाया यार, ये किसने बनाया है, मतलब काफ़ी टाइम लेके बनाया यार, मज़ा आ गया यार, सच्ची में मज़ा आ गया। मतलब मैं, मुझे, मैं शर्मसार हो गया पता है ये देख के, अपनी Repl को देख के, इसको देखने के बाद। मतलब मैं कह रहा हूँ यार ये मैंने क्या बनाया, मैंने बनाया है, किसने बनाया यार, सही है। वैसे मैं इतना टाइम लेना नहीं चाहता हूँ कि मैं स्टाइलिंग करूँ, बट यार ये एफर्ट्स मुझे दिख रहे हैं। और ये क्या ये गिफ है, ये क्या है, मतलब क्या चल क्या रहा है यहाँ पर। ओ वाह यार, इन्होंने यार काफ़ी बढ़िया बनाया है। ओ ये नंबर्स चेंज हो रहे हैं लिटरली, सही है यार, सही है, सही है, बढ़िया यार। मतलब अगर, अगर भाई ने कहीं से उठाया भी है ना कोड, तब भी मैं सल्यूट करता हूँ। क्यों? क्योंकि यार अगर आप सही जगह से कॉपी पेस्ट भी कर रहे हो ना, तब भी फाइनली प्रोडक्ट मेरे सामने है। अगर मुझे ये चाहिए और मेरे सामने है तो मुझे ये बहुत अच्छा लग रहा है, एंड प्रोडक्ट मेरे सामने है, ठीक है। सही यार, hijacking user, log generated, getting device info, returning, अरे वाह यार, फ़ोन एक्सेस, चलो ये भी देख लेते हैं। सही है यार, पासवर्ड, नंबर, नंबर भी ले लिया, ठीक है यार। Instagram hacked, resetting passwords, access granted to phone, logs generated, भाई ये लग रहा है बढ़िया यार। तो यार इनको बिग शाउट आउट यार, तनीष, तनीष 64 बिट को। अब यार मैं थोड़ा सा नीचे आके उन लोगों को शाउट आउट देना चाहता हूँ जिन्होंने इसको पहले सॉल्व किया, क्योंकि पहले जिसने सॉल्व किया यार उसको भी मिलता है शाउट आउट, बनता है यार।
ये आया चार दिन पहले, ये पहला हमारा, देखो जिसने पहले बनाया उसने काफ़ी उसने काफ़ी जो है जल्दी बनाया होगा। ये देखो ये भी बढ़िया यार। ओ wow this is good, initializing hack program. ये नंबर ही चेंज हो रहा है, सही है। Enter user name and hit enter. Oh wow, oh wow, finding होना चाहिए था, चलो कोई दिक्कत नहीं है यार। अरे वाह यार मज़ा आ रहा है यार ये देख के, ये देख के मज़ा आ रहा है। मुझे पता है वीडियो बहुत लंबा हो गया, लेकिन यार क्या करें। अरे हैरी को हैक कर लिया भाई ने यार, क्या नाम है, सैन विश्वास भाई, बिग शाउट आउट, ठीक है। और इसके बाद अरे ये भी बढ़िया है यार, ये भी बढ़िया है, हमने मिस कर दिया एक्चुअली, हम इसको रिप्ले करेंगे स्टॉप करके दोबारा से। हैकर मैन त्रिशान, त्रिशान भाई डर लगता है, ऐसी बातें मत करो, हैक मत करो मुझे। रिट्रीविंग यूज़र नेम सही है यार, यार ये भी काफ़ी क्लीन लग रहा है, मतलब क्रिस्प सा इमेज है, रैप रैपलेट के विद इन चलाओ ना तो काफ़ी सही लग रहा है मतलब, ठीक है। और किसी को रैपल मिलेगी तो उसे लगेगा कि भाई क्या है, मतलब सही है यार। बट यार दिस रैपल डिजर्व्स अटेंशन यार, ये ये रैपल सब लोग देखो यार, ये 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 hacker dash man Tanish sixty four bit dot Repl dot co. और यार मैंने बहुत सारे लोगों की रैपल नहीं देखी, I am very sorry. आप कोशिश करें आप जल्दी से जल्दी पोस्ट करें ताकि मैं देख पाऊँ। ओ ओ ओ ओ भाई तो अच्छा लग रहा है काफ़ी, मतलब ऐसे ऐसे हो गया मैं तो देख के। Target found, confirm the attack. हाँ भाई एक बार जो हमने कमिटमेंट कर दी। स्कैनिंग Instagram सर्वर, ठीक है भाई, Instagram आईडी हैक भी कर ली भाई ने इतनी जल्दी। अटैक Instagram वाले कह रहे होंगे हमारे सर्वर इतने फास्ट कैसे हो गए। <laughs> लेकिन जोक सपाट यार काफ़ी बढ़िया, और ये यार काफ़ी सही बनाया यार अनटाइटल्ड नोटपैड में, क्या बात है यार, बढ़िया। तो यार काफ़ी क्रिएटिव रैपल्स देखने को मिलती हैं यार, एक्सरसाइजेस हमें और ऑफन करनी चाहिए जिससे कि आपकी क्रिएटिव रैपल सामने आ सकें। अगर आपने JavaScript की Playlist एक्सेस नहीं करी तो उसको ज़रूर एक्सेस करना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.